बॉलीवुड के मशहूर डायरेक्टर rajkumar santoshi के पिता पीएल संतोषी भी फिल्म इंडस्ट्री के जाने माने निर्माता थे, लेकिन अपने संघर्ष के दिनों में भी rajkumar santoshi ने अपने पिता के नाम का कभी सहारा नहीं लिया। उन्होंने सबसे पहले गोविंद निहलानी को असिस्ट किया और जब फिल्म घायल की कहानी लिखी तो सबसे पहले rajkumar santoshi फिल्म जीते हैं शान से के प्रोड्यूसर से मिले और उन्हें कहानी पसंद आई, लेकिन शर्त रखी कि वो इस फिल्म को मिथुन चक्रवर्ती के साथ बनाएंगे। वही फिल्म घायल के लिए rajkumar santoshi की पहली पसंद कमल हासन थे और दूसरी सनी देओल। प्रोड्यूसर ने कहा कमल हासन की हिंदी सिनेमा में ज़्यादा मार्केट नहीं है और उन दिनों सनी देओल की फिल्में कुछ खास कमाल नहीं दिखा पा रही थी। सनी देओल की समंदर, सवेरे वाली गाड़ी और ज़बरदस्त जैसे फिल्में फ्लॉप हो चुकी थी, लेकिन rajkumar santoshi अपनी जिद पर कायम रहे। ये देख प्रोड्यूसर ने कहा कि ठीक है, तुम ये कहानी सनी देओल को सुनाओ, अगर उसे पसंद आ गई तो मैं इस फिल्म को प्रोड्यूस करूंगा। और जब rajkumar santoshi ने फिल्म की कहानी सनी देओल को सुनाई तो उन्हें इतनी पसंद आई कि उन्होंने कहा अगर आपके प्रोड्यूसर इस फिल्म में पैसा नहीं लगाएंगे तो हम इस फिल्म को प्रोड्यूस करेंगे। और सहयोग से जिस प्रोड्यूसर से rajkumar santoshi ने बात की थी उसने फिल्म घायल को प्रोड्यूस करने से इनकार कर दिया, क्योंकि वो मिथुन के साथ ही फिल्म बनाना चाहता था। और जब इस बात का पता सनी देओल को चला तो वो rajkumar santoshi को लेकर जयपुर पहुंचे, जहां पर उनके पिता Dharmendra अपनी फिल्म बंटवारा की शूटिंग कर रहे थे। Dharmendra को भी फिल्म घायल की स्टोरी बहुत पसंद आई और इसके बाद शूटिंग शुरू कर दी गई। वही एक दिन शूटिंग के दौरान जब Dharmendra ने राजकुमार से पूछा कि तुम्हारे सरनेम में संतोषी क्यों लगा है, तब rajkumar santoshi ने बताया कि वो पीएल संतोषी के बेटे हैं। और जैसे ही Dharmendra ने ये सुना तो उन्होंने rajkumar santoshi को गले से लगा लिया और बाद में Dharmendra उन पर गुस्सा हुए और कहने लगे, ये बात तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताई, मैं तो तुम्हारे पिता का फैन रहा हूँ, मैंने आज तक बहुत सी फिल्में प्रोड्यूस की है, लेकिन बतौर प्रोड्यूस आज तक किसी भी फिल्म में अपना नाम नहीं दिया, लेकिन तुम्हारी फिल्म में मैं अपना नाम दूंगा। और ऐसा ही हुआ। फिल्म घायल बहुत बड़ी हिट साबित हुई और rajkumar santoshi का नाम हिंदी सिनेमा के बेहतरीन डायरेक्टर्स की लिस्ट में शामिल हो गया। और दोस्तों इसमें का गीत भी काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हुए और जब भी सनी देओल साहब की फिल्मों के बारे में बात की जाती है तो घायल फिल्म के बारे में ज़रूर जिक्र होता है और इस फिल्म के लिए सनी देओल साहब को अवार्ड भी मिला। तो दोस्तों आप लोगों को ये जानकारी जो है वो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ऐसे ही फिल्मी जानकारी के लिए अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ दोस्तों हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thank you दोस्तों हमारी वीडियो वॉचिंग करने के लिए।